सादर प्रणाम सभी को। मैं नीरजा चौधरी एक बार फिर आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करती हूँ। आज के वीडियो में हम बात करेंगे मालदीव से संबंधित। अभी हाल ही में मालदीव ने दोबारा राष्ट्रकुल में शामिल होने के लिए आवेदन किया है, तो हम जानेंगे मालदीव से संबंधित पृष्ठभूमि और साथ ही हम जानेंगे कि जो राष्ट्रकुल है उसके विषय में जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं बिंदु हैं उन पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मालदीव को आज के वीडियो में क्यों शामिल किया है, क्योंकि जो मालदीव के राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोली, इन्होंने एक बार फिर से राष्ट्रकुल के देशों का हिस्सा बनने के लिए आवेदन किया है, इसीलिए मालदीव फिलहाल चर्चा में है। अब बात कर लेते हैं इससे संबंधित पृष्ठभूमि की। देखिए, मालदीव जो है उन्नीस सौ बयासी में सबसे पहली बार Commenwealth का सदस्य बना था और वर्ष दो हज़ार सोलह में इसने अपने आप को इस राष्ट्रकुल से अलग कर लिया था। इसके पीछे ये कारण था कि दो हज़ार बारह में उस समय के राष्ट्रपति मोहम्मद नशीद के निर्वासन की स्थितियों और उसके बाद जो मालदीव में राजनीतिक उथल पुथल हुई थी, उस उथल पुथल से नहीं निपट पाने के कारण जो राष्ट्रकुल समूह है इसने उसे दंडित किया था। तो इसी से मालदीव नाराज हो गया था और उसने दो हज़ार सोलह में राष्ट्रकुल से अलग होने का निर्णय किया था। मालदीव का उस समय आरोप ये था कि लोकतंत्र को बढ़ावा देने के नाम पर जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में संगठन की प्रासंगिकता में वृद्धि करने के लिए उनके देश का एक इस्तेमाल किया जा रहा है। अब बात कर लेते हैं राष्ट्रकुल क्या है, जिसे राष्ट्रमंडल भी कहा जाता है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास में लंदन घोषणा पत्र के द्वारा। पहले इसे ब्रिटिश राष्ट्रकुल के नाम से जाना जाता था और ये उन तिरपन देशों का संगठन है जो कभी Britain के उपनिवेश रहे थे। जो राष्ट्रकुल है, राष्ट्रकुल संघ का प्रतीक चिन्ह है Britain की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय, जिसे राष्ट्रकुल की मुखिया भी माना जाता है। इसके बाद इन देशों में जो आपस में जो ये तिरपन देश हैं जोड़े रखने के लिए कोई कानून नहीं है, बल्कि इनकी भाषा, इतिहास, संस्कृति, प्रजातंत्र, मानवाधिकार और कानून का शासन इन्हें आपस में जोड़ता है और राष्ट्रकुल घोषणा पत्र में उनकी मान्यताओं को सूचीबद्ध भी किया गया है। राष्ट्रकुल देशों के बीच समरसता को बनाए रखने के लिए हर चौथे वर्ष राष्ट्रकुल खेल कूद का आयोजन होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो Britain के उपनिवेश रहे वे सभी देश इसके सदस्य हों। जैसे कुवैत है, सूडान, बहरीन, कतर, संयुक्त अरब अमीरात, ऐसे और भी देश हैं जो इसके उपनिवेश पूर्व में रहे, लेकिन राष्ट्रकुल के सदस्य नहीं है। तो परीक्षा की दृष्टि से राष्ट्रकुल राष्ट्रमंडल इंपॉर्टेंट है। फिलहाल मालदीव की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है कि क्यों इससे अलग हुआ, कब अलग हुआ और अब इसने इसकी फिर से आवेदन किया है उसका हिस्सा बनने के लिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। अगले वीडियो में आपसे जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।